Hello everyone, welcome to the class. Evaluation को आगे बढ़ाते हुए हम आज पढ़ने वाले हैं EVALUATION के कुछ एक फीचर्स, जिनमें हम देखेंगे कि EVALUATION क्या-क्या विशेषता रखे हुए होते हैं और EVALUATION में क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। यानी EVALUATION के फंक्शंस कह सकते हो, फीचर्स कह सकते हो, ये सारी चीज़ें जो हो पेपर में बड़े ही ईजी वे में जो हो पूछी जाती है। हमें ख्याल रखना है, एक ओवरऑल व्यू हमें डेवलप करना है। यहाँ से यहाँ आने वाली चार स्लाइड्स है जो बहुत सारे क्वेश्चन आपको देने वाली है, जरा ध्यान से देखेंगे, इसको ईजी वे में समझेंगे। पहली बात देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है कि EVALUATION यानी मूल्यांकन जो है is concerned with assessing, ये जो है वो आकलन करता है, ये असेस करता है द इफेक्टिवनेस, यानी इफेक्टिवनेस यानी प्रभाव कितना रहा इस चीज़ का, ठीक है। ये इफेक्टिवनेस किसकी, टीचिंग की, टीचिंग मेथड की और टेक्निक्स की। देखो यहाँ हमने देखा, पिछली क्लास में हमने देखा था कि EVALUATION जो है टीचिंग और लर्निंग दोनों के बारे में, लर्निंग के बारे में बताता है लर्नर को कि कैसा सीख रहा है या कैसा सीखा है, और टीचर को बताता है कैसा पढ़ा है, दोनों चीज़ों का। यहाँ पर भी देखिए EVALUATION जो है ना इफेक्टिवनेस बताता है किसकी, टीचिंग की और टीचिंग मेथड की, यानी जो मेथड हमने सेलेक्ट करा है वो अप्रोप्रिएट था या नहीं, और उसके बाद टेक्निक्स, जो टेक्निक्स हमने यूज करी थी क्या वो इफेक्टिव रही या नहीं रही। तो EVALUATION टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में टीचर टीचिंग को, लर्निंग को, मैं यह कहूँ, मैं अगर एक और शब्द यहाँ पर अगर करूँ कि मैं अगर यहाँ पर लर्निंग लिख दूँ तो टीचिंग को, लर्निंग को, मेथड को, टेक्निक को, टीचर की जो क्वालिटी, सभी चीज़ों को EVALUATION जो है कंसर्न करता है। It provides feedback, ध्यान से सुने, it provides feedback का मतलब ये है कि जहाँ हम जो है कंटिन्यूअस प्रोसेस में चलेंगे तो फीडबैक का मतलब है जब एक विद्यार्थी क्लास में सीख रहा है तो EVALUATION के, अ, जो है वो अंडर में कुछ एक ऐसी चीज़ें होती है, कुछ एक ऐसी टेक्निक्स होती है, जैसे EVALUATION के अंदर जो है वो एक आता है असेसमेंट, यानी असेसमेंट के अंदर आता है फॉर्मेटिव, और फॉर्मेटिव में जैसे हमने देखा कि फीडबैक मिलता है, हम क्या सीख रहे हैं, कैसा सीख रहे हैं, क्या हमें इंप्रूवमेंट करनी चाहिए। To the teacher about their teaching, teacher के बारे, टीचिंग के बारे में किसको, टीचर को, और the learner about their learning, यानी once again the line is being repeated. मैंने बार-बार कहा है आप सभी को कि इसी तरह से लाइनें परिवर्तन हो सकती है, शब्द परिवर्तन हो सकता है, लेकिन आइडिया, विचार और जो है फीलिंग वही रहेगी, है ना। तो टी यहाँ भी कह रहा है EVALUATION teaching, teaching method, technique को बता रहा है, यानी टीचर को बता रहा है। पिछली क्लास में हमने देखा कि लर्निंग प्रोसेस को बताता है, सीख कैसे रहा है। अब ये कह रहा है कि टीचर को टीचिंग के बारे में और लर्नर को लर्निंग के बारे में बताता है। EVALUATION helps to build an educational program, assess its achievement, improve upon its effectiveness, यानी पूरे ओवरऑल अचीवमेंट को भी इफेक्टिव वे में जो है वो बताता है। हर एक अचीवमेंट के बारे में बताएगा कि इसमें कितना सीखा। EVALUATION जो है वो पूरी ब्रॉड पर्सनैलिटी चेंजेस को बताता है, इसलिए कंप्लीट फोकस करता है ये। उसके बाद देखिए, it serves as an inbuilt monitor within the program to review the program in learning from time to time, यानी समय टू समय से समय, समय रहते टाइम टू टाइम जो हमें फीडबैक देता है, जो हमें बताता है, जो हमें मॉनिटर करता है, वो क्या होता है, EVALUATION होता है। आगे चलिए, EVALUATION इज कंटिन्यूअस प्रोसेस। ध्यान से पढ़ना इस बात को कि EVALUATION पूरे साल भर चलता है, कंटिन्यूअस है, इफेक्टिवनेस को बताता हुआ कंटिन्यूअस पूरे साल चलेगा। यानी ये कह सकते हैं कि जब एक विद्यार्थी स्कूल में कदम रखता है तब से लेकर जो है वो उस क्लास को क्लियर नहीं करता तब तक वो कंटिन्यूअस ही रहता है। एंड पीरियोडिक एक्सरसाइज, पीरियोडिक का मतलब या कंटिन्यूअस क्या, एक पूरे साल में, और इस पूरे साल को क्या कह दिया, पीरियोडिक एक्सरसाइज, यानी इस इस पीरियड के अंदर, यानी इस एक साल में, इस एकेडमिक ईयर में ये जो है वो कंटिन्यूअस प्रोसेस चलेगी। तो यहाँ से मतलब है पूरे साल लगातार, और ये एक पीरियोडिक असेसमेंट का मतलब पूरा एक साल। उसके बाद it helps in forming the value, judgement, educational status और अचीवमेंट ऑफ स्टूडेंट। ये किस किसमें हेल्प करता है, जजमेंट पास करने में, स्टेटस डेवलप करने में और अचीवमेंट में हेल्प करता है। ध्यान से सुने इस बात को, ध्यान से देखें इस बात को। क्या पहली स्लाइड में हमने नहीं देखा था कि EVALUATION प्रोवाइड्स जजमेंट? जी हाँ, आगे चलिए, आगे देखिए कैरेक्टरिस्टिक देखिए EVALUATION के। EVALUATION implies a systematic scientific process. Systematic होता है और क्या होता है, साइंटिफिक होता है। आया हुआ है पेपर में सिस्टमेटिक, साइंटिफिक और एक हमने देखा कंटिन्यूअस। ठीक है, ये तीन जो है वो ध्यान में रखेंगे बातें। ये सिस्टमेटिक होता है, साइंटिफिक का मतलब जो सिद्धांतों पर चले, जिनका कोई फिक्स सिद्धांत हो। ठीक है, process in which in which omits the casual uncontrolled observation of the pupil, यानी जहाँ पर क्या है, जो स्टूडेंट होते हैं उनके अनकंट्रोल्ड या जो है वो कौन से, जो ऐसे व्यवहार जो उन्हें सूट नहीं करते या, या जो उन्हें नहीं करने चाहिए, जो उनकी हैबिट है, जो नेगेटिव हैबिट है, उनको क्या करता है, वहाँ से ओमिट करता है, हटाता है। EVALUATION इज ए कंटिन्यूस नाम आ गया है। In an idea situation the teaching learning process and the EVALUATION procedure go together. ठीक है, ध्यान से देखिए, यहाँ पर कहता है EVALUATION is a continuous process in an idea, और अगर हम एक विचार देखें सिचुएशन के रूप में, the teaching learning process and the EVALUATION, यानी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस और EVALUATION गो टुगेदर। बहुत ही अच्छा शब्द है, मुझे बड़ा ये अच्छा लगता है। ये क्यों अच्छा लगता है? क्योंकि ये इसलिए हमें अच्छा, ये जो इसलिए बेहतरीन शब्द है, बेहतरीन फ्रेज है, क्योंकि गो टुगेदर का मतलब साथ साथ चलना। और हमें यहाँ पर आकर पता चलता है कि जैसे ये क्लास है, इसमें हम पढ़ा रहे हैं और हम टेस्ट नहीं ले रहे, तो इंप्रूवमेंट होने की संभावनाएँ कम है, कमियाँ जो है वो कमियाँ ही रह जाएगी, प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी। अगर हम इसके साथ साथ पढ़ाने के साथ साथ अगर हम इवेलुएट करते रहते हैं स्टूडेंट्स को, तो उनकी परेशानियाँ, उनकी दिक्कतें, उनकी जो है डिसऑर्डर्स, एरर्स दूर हो सकते हैं।
इसलिए यहाँ पर लिखा है कि अगर एक अच्छे क्लासरूम की बात करें तो evaluation and teaching learning process go together, एक साथ चलते रहने चाहिए, है ना, एक साथ ही चलते रहेंगे तभी जो है वो लर्निंग आउटकम हम गेट कर पाएँगे। It is certainly a wrong belief that evaluation procedure follow the teaching learning process. ये हमारा बिलीफ बिल्कुल गलत है, विश्वास कि इवोल्यूशन जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को फॉलो करता है, फॉलो नहीं करता, गो टुगेदर, एक साथ चलते हैं। आगे देखिए, evaluation emphasizes the broad personality changes, total personality changes को एम्फेसाइज जो है वो करता है। Changes and major objective of an educational program. ये क्या है, कुछ एक ऑब्जेक्टिव होते हैं प्रीवियसली डिसाइडेड, उनको अचीव करने वाला एक प्रोग्राम है। Therefore it includes not only the subject matter, इसका मतलब इसमें सिर्फ सब्जेक्ट मैटर ही नहीं है। ध्यान से देखिए इस शब्द को, टोटल पर्सनैलिटी चेंजेस, है ना। यहाँ ये नहीं कहता कि इवोल्यूशन सिर्फ पढ़ने लिखने वाली बातों का होगा, वो क्या होगा, ये सब्जेक्ट मैटर की बात नहीं करता, but also attitude, interest and idea, way of thinking, work ability and personal and social adaptation, adaptability, इन सभी के बारे में बताता है। यानी हम ये सोचते हैं कि इवोल्यूशन जो है वो सिर्फ पढ़ाई से रिलेटेड बात है, नहीं, ऐसा नहीं है, पढ़ाई नहीं है, ये हमारे एप्टीट्यूड जो है वो attitude, interest, idea, way of thinking, यानी किसी सवाल को देखिए, यहाँ से देखिए एटीट्यूड, आपका नजरिया क्या है। मान लीजिए आपने देखा सेकंड ग्रेड एग्जाम, अब आपका इस सेकंड ग्रेड एग्जाम के प्रति क्या नजरिया रहा, किसी क्लासरूम के प्रति आपका क्या नजरिया है। नजरिया एटीट्यूड वो नहीं जो आपको कहते हैं इसमें बड़ा एटीट्यूड है, वो नहीं है, वो नहीं है। इंटरेस्ट यानी किस वे, किस कोर्स के अंदर, किस जो है वो सिलेबस के अंदर इसकी रुचि है। आइडियाज, विचार कैसे हैं। वे ऑफ थिंकिंग का मतलब है अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है सामने, अगर कोई प्रॉब्लम दी जाती है विद्यार्थियों को, तो वो किस वे से, किस तरीके से इसको सोल्व करते हैं। Work habit and personal and social adaptability, personal और सोशल अडेप्टेबिलिटी को भी बताता है। आगे देखिए, इसके बाद evaluation always assumes that educational objective have previously been identified and defined. Evaluation का मतलब है कि जो ऑब्जेक्टिव है, यानी ऑब्जेक्टिव का मतलब हमारे उद्देश्य है, सीखने के जो उद्देश्य हैं वो प्रीवियसली क्या हो, आइडेंटिफाई हो और डिफाइंड होने चाहिए। वैसे तो एक बात कहें कि अगर ऑब्जेक्टिव की अगर बात की जाए तो कुछ भी कार्य कर रहे हो हमें पहले उसके ऑब्जेक्टिव ही निर्धारित होने चाहिए। और वैसे भी हम एक दिनचर्या के अंदर कोई भी कार्य करते हैं तो उसमें हमें यही ध्यान में रखना है कि हमारे ऑब्जेक्टिव होते हैं उसमें। तो इस इवोल्यूशन के क्यों नहीं होंगे, एजुकेशनल प्रोग्राम के क्यों नहीं होंगे, यहाँ भी होने चाहिए। तो क्या है कि आपको क्या करना है, प्रीवियसली डिफाइंड होने चाहिए, आइडेंटिफाइड होने चाहिए क्या ऑब्जेक्टिव्स।
This is the reason why teachers are expected not to lose sight of educational objectives while planning. इसीलिए जो है वो हमें इस बात का ख्याल बार-बार जो दिलाया जाता है कि आपने जो है वो ऑब्जेक्टिव्स को भूलना नहीं है, ऑब्जेक्टिव्स को जो है वो कंप्लीट करने पर फोकस करना है। And carrying out the teaching learning process, और टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को कैरी आउट, फुलफिल, कंप्लीट करें, आइदर इन द क्लासरूम और आउटसाइड। बहुत ही बढ़िया बात है, आइदर इन द क्लासरूम और आउटसाइड का मतलब या तो क्लासरूम में यानी सब्जेक्ट मैटर, आउटसाइड का मतलब वो जो पीछे देखा था ना इंटरेस्ट, बिहेवियर एक्सेट्रा, वो सारी चीजें। आगे देखिए, है ना, a comparative, a comprehensive program of evaluation involves the use of many procedure. कई प्रकार के प्रोसीजर अपनाए जाते हैं एक एजुकेशनल प्रोग्राम में, जैसे एनालिटिको, है ना, सिंथेटिक, ह्यूरिस्टिक, है ना, एक्सपेरिमेंटल लेक्चर्स एक्सेट्रा। इस तरह की EVALUATION के अंदर जो है वो काफ़ी टेक्निक्स जो है वो आती है। A great variety of test, है ना, बहुत सारे टेस्ट जो है वो यहाँ पर लिए जाते हैं, जैसे एग्जाम्स, है ना, एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल है ना, essay type question, objective type question, ठीक है, इस तरह के अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस के माध्यम से टेस्ट लिए जाते हैं। And other necessary techniques, for example sociometric controlled observation techniques etcetera, यानी हमें क्या है ऑब्जर्वेशन जैसी एक्टिविटीज में भी शामिल किया जा सकता है EVALUATION के दौरान। तो ये सारी बातें आपने ध्यान जो है वो रखनी है। उसके बाद देखिए EVALUATION क्या मानता है कि learning is more important than teaching, यानी टीचिंग और लर्निंग में अगर बात करें तो EVALUATION फोकस करता है किस पे, किस पे फोकस करता है, लर्निंग पर फोकस करता है। Teaching has no value if it does not result in learning. Teaching की कोई वैल्यू नहीं होती अगर आपको रिजल्ट लर्निंग में नहीं मिल रहा है तो। On that part of the pupil, अगर स्टूडेंट सीख नहीं रहे हैं तो इफेक्टिवनेस नहीं है टीचिंग में। उसके बाद objective and accordingly learning experiences should be so relevant. Objectives उद्देश्य और लर्निंग एक्सपीरियंसेस का मतलब है जो क्लासरूम में एक्टिविटी करवाई जा रही है उनसे वो क्या होना चाहिए, शुड बी सो रिलेवेंट, वो एक दूसरे से रिलेवेंट होना चाहिए, मिलते जुलते, that ultimately they should direct the pupil towards the accomplishment of educational goal. देखिए ऑब्जेक्टिव और क्लासरूम की एक्टिविटीज कुछ ऐसी होनी चाहिए जो हमारे निर्धारित गोल तक हमें लेके चले जाए। पता कैसे चलेगा? EVALUATION के माध्यम से। To assess the student and their complete development, है ना, through T H, through about through educational is EVALUATION कि assess the students and their complete development, विद्यार्थी को और विद्यार्थी की जो है वो, अ, कंप्लीट डेवलपमेंट को असेस करना थ्रू द एजुकेशनल EVALUATION, ठीक है, through education is evaluation. Education के थ्रू जो है वो क्या, ये चीजें पता करना क्या है, EVALUATION है। यानी असेस करना किसको, स्टूडेंट को और उसकी डेवलपमेंट को, किसके माध्यम से, एजुकेशन के माध्यम से। क्या कहलाता है, EVALUATION। यानी EVALUATION ऐसा माध्यम है जो एजुकेशन, EVALUATION एक ऐसी टेक्निक है जो एजुकेशन के माध्यम से विद्यार्थी को असेस करती है। उसके बाद देखिए, EVALUATION is the determination of the, है ना, congruence between the performance and objective. ये जो है वो एक लिंक का काम करता है। ये क्या करता है, एक लिंक का कार्य करता है। EVALUATION एक लिंक का कार्य करता है, किसके बीच में, परफॉर्मेंस के बीच में और ऑब्जेक्टिव्स के बीच में। देखिए ध्यान से सुनिए, यहाँ आपने जो कुछ एक जो है वो ऑब्जेक्टिव निर्धारित करे करे हमने। अब हमने क्या करना है, क्लासरूम में क्लासरूम एक्सपीरियंस जो है वो चलता रहना चाहिए, यानी पढ़ाई चलनी चाहिए, ठीक है। अब कहते हैं कि ये ऑब्जेक्टिव यहाँ पर पूरे हुए कि नहीं, ये किसके माध्यम से पता चलेगा, और वो किसके पता माध्यम से पता चलेगा आपको, EVALUATION के माध्यम से ही पता चलता है, ठीक है। ये सारी बातें होती है इसके अंदर। आप ख्याल इस बात का रखेंगे कि जो है वो मैंने शुरू के अंदर मैंने आपको बताया था कि EVALUATION को कुछ इस तरह से देखेंगे। ये एक बड़ी टर्म है, यहाँ पर EVALUATION है। अब इसके अंडर में असेसमेंट जो है वो, और मेजरमेंट जो है, इस तरह की कई सारी टेक्निक आ जाती है। जैसे सुन लीजिए, एग्जाम, टेस्ट, ठीक है, असेसमेंट, ठीक है, मेजरमेंट, ऑब्जर्वेशन, इंटरव्यू, ठीक है, ये सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें EVALUATION के अंदर जो है वो आ जाती है। इन्हीं के माध्यम से एक विद्यार्थी के टोटल पर्सनैलिटी चेंजेस को जो है वो हाईलाइट किया जाता है, ठीक है। तो ये फीचर्स बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं एग्जाम के दौरान। कीवर्ड इनमें से ढूंढिए, याद करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, है ना। जाने से पहले एक बार फिर से आपको याद करा देता हूँ कि सब्सक्रिप्शन जो है वो रुकना नहीं चाहिए, सब्सक्राइब करते रहें और जो है वो लाइक करें। कमेंट के माध्यम से स्टूडेंट्स ने सीसीई के बारे में बताया है, पूछा है और भी कई जो कहा है, तो बिल्कुल मैं आपको कोशिश करूंगा कि एग्जाम से पहले इस तरह की सारी वीडियोस आपके सामने अपलोड हो जाए। मिलती है अगली क्लास में, धन्यवाद।